Mahatma Gandhi का अपमान और उनके हत्यारे Godse का सम्मान, आजकल पूरे देश में इस मुद्दे पर बहस छिड़ी हुई है। Gandhi के लिए अपशब्द कहने और Godse को नमन करने वाले Kalicharan Maharaj को गिरफ्तार कर लिया गया है। पूरे देश में यह सवाल उठ रहा है कि क्या इस वजह से किसी को गिरफ्तार किया जा सकता है। Gandhi के विरोधी ये सवाल उठा रहे हैं कि अगर Gandhi के अपमान करने पर गिरफ्तारी हो सकती है तो फिर आए दिन वीर सावरकर का अपमान करने वालों को गिरफ्तार क्यों नहीं किया जाता है। वहीं Gandhi के समर्थकों का आरोप है कि 2014 के बाद कुछ इस तरह के हालात इस देश में बना दिए गए हैं कि आजकल लोग खुलेआम Godse का महिमा मंडन करने में लगे हुए हैं। दरअसल Kalicharan Maharaj का बहाना बनाकर इस देश का सेकुलर और लिबरल गैंग BJP और RSS पर निशाना साध रहा है। ऐसे में यह सवाल उठता है कि क्या 2014 के बाद ही Godse का महिमा मंडन शुरू हुआ है या फिर Godse 1948 में ही Gandhi की हत्या करने के तत्काल बाद ही कुछ लोगों की नज़र में हीरो बन गया था। Godse ने जो किया था उसका समर्थन नहीं किया जा सकता है और ना ही किसी को Godse का महिमा मंडन करना चाहिए। लेकिन फिर भी हमें यह पता होना चाहिए कि आखिर क्यों, कब और कैसे कुछ लोगों की नज़र में Godse हीरो बन गया। इसलिए आज खरी बात में हम तथ्यों, तर्कों और सबूतों के साथ इस बात का अध्ययन करेंगे कि Godse के महिमा मंडन की शुरुआत कब से हुई। आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह Godse के जीते जी कुछ लोग उसे अपना हीरो मानने लगे थे। आज मैं आपको बताऊंगा कि जब Godse पर शिमला की अदालत में केस चल रहा था तो कैसे कुछ महिलाओं ने उसके लिए स्वेटर बुनकर भेजे थे। आज मैं आपको बताऊंगा कि Godse को सजा सुनाने वाले जज ने यह क्यों कहा था कि अगर जनता के हाथ में फैसला होता तो Godse बाइज्जत बरी हो जाता। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे Nehru और Sardar Patel को इस बात की चिंता थी कि Godse नायक बन सकता है, यानी हीरो बन सकता है। साथ ही मैं आपको यह भी बताऊंगा कि उस समय की Nehru सरकार Godse की लोकप्रियता से इस कदर घबरा रही थी कि उसे Godse का अंतिम संस्कार जेल के अंदर करना पड़ा था। आज आपको यह भी मालूम पड़ेगा कि आखिर जेल में जिस जगह Godse की चिता जलाई गई थी वहां सरकार ने हल क्यों चला दिया था। साथ ही आपको यह भी पता चलेगा कि आखिर Godse की अस्थियों से सरकार क्यों डर गई थी और उसे अंबाला की घग्गर नदी में क्यों फेंक दिया गया था। तो आइए बिना देर किए शुरू करते हैं Godse के हीरो बनने की कहानी। सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि किस तरह से Godse अपने जीते जी ना केवल पुरुषों के बीच बल्कि महिलाओं के बीच भी लोकप्रिय हो गया था। और ये बात मैं अपने मन से नहीं कह रहा, इस बात पर मुहर लगाई है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने। उन्होंने अपनी मशहूर किताब India विंस फ्रीडम में ये बात लिखी है, जिसका हिंदी अनुवाद आज़ादी की कहानी इस वक्त मेरे हाथ में है। दरअसल Godse अंबाला की जेल में बंद था। जब शिमला की हाई कोर्ट बेंच में उसका केस पहुंचा तो उसे शिमला लाया गया। जब उसकी पहली पेशी हुई तो वो बिना स्वेटर के था और शिमला की ठंड में पूरी पेशी के दौरान वो ठिठुर रहा था। इसे देखकर कोर्ट में मौजूद शिमला के बड़े-बड़े घरों की महिलाएं बहुत दुखी हुईं। उन्होंने इसके बाद क्या किया, इसका वर्णन मौलाना आज़ाद ने अपनी इस किताब आज़ादी की कहानी के पेज नंबर 218 पर किया है। मौलाना आज़ाद इस किताब में लिखते हैं कि शिमला में बड़े परिवारों की कुछ महिलाओं ने Godse के लिए बुनकर स्वेटर भेजा। Godse की रिहाई के लिए आंदोलन भी चलाया गया। उसके समर्थकों ने खुलकर उसकी करतूत का समर्थन किया और ये कहा कि चूंकि Gandhi जी अहिंसा में विश्वास रखते थे, इसलिए उनके हत्यारे को फांसी नहीं दी जाना चाहिए। जवाहरलाल Nehru को तार भेजे गए कि Godse को फांसी देना Gandhi जी के सिद्धांतों के विरुद्ध होगा, परंतु कानून का चक्र अपने ढंग से घूमा और उच्च न्यायालय ने उसकी सजा बहाल रखी। तो सुना आपने, खुद मौलाना आजाद ने कहा है कि बड़े घरों की महिलाएं नाथूराम Godse के लिए अपने हाथों से स्वेटर बुन रही थीं। याद रखिए, उस दौर में नरेंद्र मोदी की सरकार नहीं थी, बल्कि Nehru की सरकार थी। यहां तक कि तब तक BJP का जन्म भी नहीं हुआ था। और तो और उस दौर में RSS भी सक्रिय नहीं थी, क्योंकि तब उस पर प्रतिबंध लगा हुआ था। और उसके बाद भी शिमला में Godse के पक्ष में इस तरह का माहौल था। यहां आपको यह भी पता होना चाहिए कि शिमला में उस दौर में विश्व हिंदू परिषद, हिंदू महासभा और बजरंग दल के लोग भी नहीं रहते थे। उस दौर में शिमला में भारत का एलिट क्लास यानी वीआईपी क्लास रहता था। टॉप आईसीएस, जजेस और बड़े कारोबारियों के परिवार वहां रहते थे और ये सारे वीआईपी लोग कोर्ट में Godse पे चल रहे केस को सुनने जाते थे। इस सुनवाई के दौरान कोर्ट में जब Godse ने अपना ऐतिहासिक बयान दिया तो अदालत में क्या माहौल था, इसका वर्णन किया है इस केस के जज जस्टिस जीडी खोसला ने अपनी मशहूर किताब the murder of the Mahatma में। जस्टिस खोसला ने अपनी इस किताब के पेज नंबर 47 पर जो लिखा है उसे आपको बहुत ध्यान से सुनना चाहिए। जस्टिस खोसला लिखते हैं कि Godse की दलील सुनने के बाद कोर्ट में मौजूद लोग स्तब्ध और विचलित थे। जब उसने बोलना बंद किया तो एक गहरा सन्नाटा था। महिलाओं की आंखों में आंसू थे और पुरुष भी सुबकते हुए अपने रुमाल ढूंढ रहे थे। मुझे कोई संदेह नहीं कि यदि उस दिन अदालत में उपस्थित लोगों की ज्यूरी बनाई जाती और उसे Godse पर फैसला देने को कहा जाता तो वो भारी बहुमत से Godse को बाइज्जत बरी करने का फैसला सुना देती। तो सुना आपने, जस्टिस खोसला जिन्होंने Godse को बाद में फांसी की सजा सुनाई थी, उन्होंने खुद कहा था कि अगर फैसला जनता के हाथ में होता तो वो उसे बाइज्जत बरी कर देती। ऐसा नहीं है कि Nehru की सरकार Godse की लोकप्रियता से अनजान थी। यही वजह है कि जब Godse को अंबाला जेल में फांसी दी गई तो Godse के शव को उसके परिवार को नहीं सौंपा गया, यहां तक कि उसका अंतिम संस्कार जेल के अंदर ही कर दिया गया। इसके बाद भी Nehru सरकार Godse के भूत से इस कदर डरी हुई थी कि जिस जगह पर Godse का अंतिम संस्कार हुआ था उस पर हल चलाकर जली हुई चिता के सारे निशान मिटा दिए गए। Nehru सरकार को इस बात का डर था कि कहीं बाद में जाकर इस जगह पर Godse का कोई स्मारक ना बन जाए। ना सिर्फ Godse के शव बल्कि उसकी अस्थियों तक से Nehru सरकार को बेहद खौफ था। यही वजह है कि उसकी अस्थियों को अंबाला के पास बहने वाली घग्गर नदी में फिकवा दिया गया था। ये बातें मैं अपने मन से नहीं कह रहा हूं, बल्कि इस पूरे प्रकरण को दर्ज किया है उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रकाशित इस किताब में, जिसका नाम है the life and death of Mahatma Gandhi में। इस किताब को लिखा है दुनिया के महानतम लेखक रॉबर्ट पेन ने। इस किताब को Gandhi की सर्वश्रेष्ठ जीवनियों में से एक माना जाता है। इस किताब के पेज नंबर 646 पर लिखा हुआ है कि जेल की दीवारों के अंदर Godse का अंतिम संस्कार कर दिया गया। जिस जगह पर Godse के शव को जलाया गया था वहां हल चला दिया गया, क्योंकि कोई वहां कोई स्मारक ना बना दे। Godse और आप्टे की अस्थियों को गुप्त रूप से घग्गर नदी में फेंक दिया गया। अब आपको लग रहा होगा कि अगर Godse की अस्थियों को घग्गर नदी में बहा दिया गया था तो उसके पुणे के घर में आज जो अस्थियां रखी हुई हैं वो कहां से आईं? दरअसल अस्थियों को नदी में फेंके जाने की खबर अंबाला के एक स्थानीय पत्रकार इंद्रसेन शर्मा को लग गई थी। इंद्रसेन शर्मा वहां के एक अखबार द ट्रिब्यून में काम करने के साथ-साथ हिंदू महासभा के सक्रिय कार्यकर्ता भी थे। उन्होंने अपने कुछ साथियों के साथ जाकर Godse की अस्थियों को घग्गर नदी के उथले पानी से बरामद कर लिया। इसे Nehru सरकार की खराब किस्मत ही कहा जाएगा कि उस समय घग्गर नदी में पानी भी कम था और नदी में बहाव भी नहीं था, इसलिए वो मटका बचा रह गया जिसमें Godse की अस्थियां थीं। Godse की अस्थियों की ये पूरी कहानी भारत की number one magazine India Today ने 30 नवंबर 1999 के अंक में छापी थी।
आप चाहें तो India टुडे की इस खबर को आप इंटरनेट पर भी पढ़ सकते हैं। Godse की लोकप्रियता से Nehru और Sardar Patel को कितना भय था, इसका एक उदाहरण और है। Godse की जब फांसी तय हो गई तो महात्मा Gandhi के बेटे रामदास Gandhi और Godse ने एक दूसरे को पत्र लिखे थे। रामदास Gandhi जेल में जाकर Godse से मिलना चाहते थे। रामदास Gandhi की इस इच्छा से Nehru और Sardar Patel दोनों घबरा गए। इस मुद्दे पर Sardar Patel ने Nehru को 16 जून उन्नीस सौ उनचास को एक पत्र लिखा। ये पत्र प्रकाशित हुआ है Sardar Patel करस्पॉन्डेंस के पेज नंबर 267 पर। Sardar Patel ने इस पत्र में जो लिखा है उसे आप बहुत ध्यान से सुनिए। वो लिखते हैं कि प्रिय जवाहर, मुझे वे सभी खत मिल गए हैं जो रामदास Gandhi ने Godse को लिखे थे। मेरी मान्यता है कि रामदास Gandhi को Godse से नहीं मिलना चाहिए। इस बात की पूरी संभावना है कि Godse से किसी शहीद की तरह व्यवहार करने की कोशिश की जा रही है। जिस बातचीत का प्रस्ताव रामदास दे रहे हैं वो Godse के अंतिम दिनों में उसे गौरव प्रदान कर देगी। तो सुना आपने किस तरह Nehru और पटेल Godse की लोकप्रियता को लेकर चिंतित थे। आज 2022 के इस दौर में Godse का समर्थन करने वालों को एक खास विचारधारा से जोड़ दिया जाता है। तो फिर 1948 के वो कौन लोग थे जो Godse के लिए सहानुभूति रखते थे? अगर आप उस दौर का अध्ययन करेंगे तो पाएंगे कि पाकिस्तान से आए शरणार्थियों से लेकर शिमला के वीआईपी एलिट क्लास तक का एक बड़ा हिस्सा Godse के समर्थन में खड़ा था। आखिर क्यों? दरअसल हमें उन कारणों को सुलझाने की जरूरत है जिसकी वजह से आज भी कुछ लोग Godse का महिमा मंडन करने में लगे हुए हैं। नहीं तो कल वो भरी अदालत में Godse के लिए आंसू बहाने वाली सभ्य औरतें थीं और आज Sadhvi Pragya और Kalicharan Maharaj हैं और कल कोई और होगा। लिहाजा उस दौर का सच्चा इतिहास सबके सामने लाना चाहिए जिससे Gandhi का सम्मान भी कायम रहेगा और इस देश की एकता भी। फिलहाल खरी बात के इस एपिसोड में इतना ही। मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा जिन्हें मैं बहुत ध्यान से पढ़ता हूं। आप चाहें तो मुझसे जुड़ने के लिए मेरे फेसबुक पेज Prakhar Shri 78 को लाइक कर सकते हैं और अगर ट्विटर पर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मेरा ट्विटर हैंडल है Prakhar Shri 78। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।